हेलो दूस्तों देखने दूसमा आप लोग का स्वागत है और स्वागत है आपका मेरी क्वेश्चिन आंसर सीरीज में हर संडे दोस्तों हमारा ये एपिसोड आता है जहां पर आपसे इंटरेक्ट करने के लिए बहुत मज़ा आता है आप मुझसे दिल खोल के सवाल करते और मैं भी दिल खोल के बीना डरे आप लोग के सवालों का जवाब देता हूँ संडे है दोस्तों छुटी है तो कोफी चाही ले लो और मज़े लो पहला सवाल यहां पर आता है बिग बैंग की तरफ से क्या बात है उन्होंने बोला कि ड़स 2.5 मिलियन चैनल कॉपी और टेक नियूस आइटिंग येस ऐसा वो बोलते हैं देखें सारे जो यूटूब वो डंटीनुनल क्रियेटर्स होते है इन सब की अपनि ऑइडेंटियों होते है और टेक्न्यूस जो होती है वो किसी की fiqs नहीं है मैं जो टेकनूस देता हूं जो मुझे मिलती वो दूसरे लोगों को भी मिलती है और वो अपनी टेकनूस में उसको तो लोग sends कशनी ये से नहीं जोबिक आपको कोपी करते हैं बहुत बड़े creator से वह मैं करते है कैस तो खर में मत Corp difference अब सब्सक्रा वोजने की । बात है कभी में लिए टेक्नी जिता हो कभी वो लोग जल्दी जले तो इसका मतलब यह नहीं कि मैंनों की कॉपी कि ऐसा कुछ नहीं ऐसा कुछ भी मत सोच ऐसा कुछ नहीं अनिल भगत बोलते है कि what about GTA 4 Android भाई मैं इतना बे सबरी से वेट कर रहा हूँ इस चीज़ का कि मैं आप से क्या बताओ GTA San Andreas तो खेल चल के मैं पग गया अब GTA 4 Android पर कभी आएगा यह नहीं बताओ 2020 की तो बाते हो रही थी लेकिन अगर आ जाए तो मेरे साब से बहुत बढ़ी आओगा अश्वाक महफूस बोलते कि भाई tell something about Realme Project X and will Realme OS comes in Realme 3 Pro सबसे पहले तो Realme 3 Pro में ही आएगा क्योंकि जो बीटर टेस्टिंग हुई थी ना उसके लिए Realme 3 Pro होना बहुत ज़रूरी था इसका मतब सबसे पहले उसी में आएगा और Realme OS दोस्तों बहुत जल्दी आएगा Color OS को बोल निकाल रहे है क्योंकि जो Realme यह ओपो से अब एकदम ही अलग हो रहा है तो software भी क्यों रखेगा वो भी जो निकाल रहा है बस मैंने आपसे पहले ही कहा था कि manufacturing तो अभी भी ओपो का ही अंदर हो रहा है पता नहीं लास्में ओपो का ये भी छोड़ देगा तो फिर उसको बहुत खर्चा होगा पता नहीं मोची के पास बैटकी के रिपार में चलू करते है पता नहीं पारस computer बोलते कि मेरा सवाल पिक कर लेना तो कर लेते है भाई उन्हेंने बहला 10-1100 की उनकी बजट है उनका फोन लेना है Redmi Note 7S या फिर वो Realme फाइल है देखिए मैं एक चीज़ सबसे honestly कहता हूँ Redmi Note 7S भी थोड़ा पुराना फोन है हाला कि वो फोन बहुत अच्छा है बीभी 48 में का पसिल वाला कैमरा है Gorilla Glass 5 की प्रडेक्शन पीछे ग्लास बैग है Type-C पोटे 660 फुल वर्जिन स्नैप्रेकन प्रोसेसर है बहुत अच्छा फोन है Realme 5 2665 है तो यह उससे प्रोसेसर बेटर है चार के आमरे से तो वेराइटी मिलती है हाले कि वो 48 के टक करका तो नहीं होगा लेकिन यहाँ पर वेराइटीस आपको मिल रही है 5000 इमिज की बैटरी है डिजाइन भी काफी प्रिमी में डिस्ट में भी बहुत बड़ा है तो मेरे सबसे नया फोन है तो Realme 5 सही रहेगा लेकिन अगर आपको Note 7S चाहिए तो वो भी अच्छा है आप बिल्कुल भी मायूस नहीं होगे अक्षिस बासरों बोलते है कि वाई इस ओनली हाफ दे रैम इस अवेलेबल इन दे फोन फोर एक्जामपल ओनली 3GB रैम इस अवेलेबल फ्रम 6GB दे कि आपका जो फोन जब आपको मिलता है ना कुछ ज्यादा ही रैम चंजmem कर देता तो उनका जो आप्माइशन होता है वो इतना अच्छा नहीं होता है इसलिए जो स्टॉक होता है नहीं वो बेटरू होता है कि ही तो यह ठीज्जी के बंग फ्रे अपलोड करते हो मोबाईल से या फ़िर से upload करता हो मैं दोनों से नहीं करता हूँ मैं laptop से करता हूँ यहाँ पर A star बोलते कि आपके हिसाब से all rounder phone 2019 में कौन सा है ज़रूरी नहीं कि वो सस्ता हो या महंगा हो लेकिन value for money होना चाहिए देखिए मेरे साब से ना भाई मैं तो पहले तो आपके जैसा मैं भी confused हूँ इतने सारे phones हर महीने launch हो रहें कि मैं आपसे क्या बता हूँ लेकिन जहां तक मुझे लगता है अभी तक फिलाल के लिए जो मुझे सबसे अच्छा phone लगा जो मैं अपनी personal use की बात करूँ तो oneplus 7 pro बहुत बढ़िया phone है उसका UI इतना fluid है मतलब क्या बताओ display तो कमाल का है camera इकदम next level का है जो performance overall है इस phone में मुझे बहुत बढ़िया लेगी यह expensive भी उतना है लेकिन यह phone काफी बढ़िया और मैं एक और चीज़ कहता हूँ Redmi Note 8 series वाले phones आ रहे है वो भी बहुत all-rounder phone होने वाला है उसके लिए आफ़ जरू से stay tune करना यहाँ पर हर्शय गाउना बोलते है कि मी इतनी में AMOLED display आ गया क्या हम Redmi Note 8 Pro में भी AMOLED display expect कर सकते है यह हमारी expectation है लेकिन मुझे लगता है आपको नहीं मिलेगा क्योंकि जो photo निकल कर आया था आप देख सकती है पीछे आपको चुचार camera मिलते है उसमें दोस्तो नीचे ही आपको rear fingerprint scanner देख रहा है इसका मतलब सामने का जो display होगा वो फिर आपको AMOLED नहीं देगे तो मुझे नहीं लगता है कि आप उसमें AMOLED display जो वो देखने को मिलेगा किरिन सावत बोलते है कि भाई किया 2020 में 5X और 6X optical zoom telescope camera वगेरा जो है वो 15,000 की नीचे आ सकता है कि भाई क्यों नहीं आ सकता है 15,000 की range में हमने कभी सोचा था snapdragon 712 या हमने under display fingerprint scanner और quad cameras 10,000 की नीचे आ गया है दोस्तों तो यह भी हो सकता है क्यों नहीं हो सकता है यह एक बस शुरुआत है देखो कहा snapdragon 845 आप यकीन करोगे अभी तो कितना सस्ता 718,000 में मिल रहा है कभी आपने सोचा था पिछले साल का flagship processor है यह जब हो सकता है तो यह भी हो सकता है 50 Ti Graphic के साथ में था 65-something-thousand का था तो वह आप लेलो थोड़ा पैसे दलके वह बहुत बढ़िया laptop है Free Fire Battle King पुछते कि विच वन इस बेटर, Realme 5 Pro या Redmi Note 8 मैं अभी कुछ नहीं बहुत सकता है और Redmi Note 8 तो आया नहीं है लेकिन अन पेपर तो Redmi Note 8 series बेटर लग रही है तो जब वह आएगा तो और भी आपको डीटिल में बता सकता हो तब इस चैनल बदेगे आप जब तक यह कमेंट का अंसर देंगे तब तक Realme 5 और Mi A3 लांच हो गया होगा बहुत ही बढ़िया कैमरा है Gorilla Glass 5 आपको पीछे मिलता है ग्लास बैक है टाइप सी पोर्ट है बहुत कुछ मिलता है और अगर थोड़ा चार्जर ले ले तो फास चार्जिंग भी कर सकते है तो मेरे साब से बहुत डिफरेंस है तो ज्यादा खास में आपको नहीं बता सकता आपकी पीछे लगा हुआ है उसमें जो लोगों है वह सोने का है या बताना जरूर भाई अच्छे आप इस वाले लोगों की बात कर रहे तो भाई यह सोने का होता तो यहां होता भी नहीं परवेश आलम बोलते हैं कि Realme 2 Pro will get Realme OS वाई शाओ में रिल्मी आ नोट लांचिंग टैबलेट्स हाँ वाई रिल्मी तू दिए पुराने जितने भी रिल्मी के फोन से उन सब में आपको रिल्मी OS मिलेगा क्योंकि यह को इतना भी जबर्दस नहीं है जो आपको एक एक ही लेटिस्ट फोन में ही देंगे वो सब में ही पुश करेंगे बस कलरों से थोड़ा बैटर होगा ज्यादा कुछ खास फरक नहीं होगा इतना मापको अभी से बता रहा हो शाओमी और रिल्मी टैबलेट्स क्यों लांच नहीं करते शाओमी तो करता था यार लेकिन इंडिया की रेइंच की बात करो तो रेडिमी के 20 प्रो बेस्ट है बात करों 15000 की रेइंच की बात करता हो थो थोड़ा एक-दौद उपर जाते हो तो वीवो डॉस कमिलता है खरजार की आफ्रा के वा जात moyen और बइस 5000 की बात करो तो 10-15 अधर रेलमी 5 प्रो है मी chats r от बोलते है कि iPhone mid range का phone क्यों नहीं ला रहा है और camera सिर्फ 12, 8 और 5 MP क्यों लाता है देखिए बाई, iPhone जो है Apple के जो iPhone से वो बहुत highly optimized होते इनका जो UI वो बहुत smooth होता है जो camera होता है भले हो 12 MP या 5 MP या 5 MP इनका जो optimized होना था वो next level का होता है तो आप उसको match नहीं कर सकते 48 MP या 64 MP के साथ में यहां तक कि जो RAM भी होता है तो वो इतने flagship phone में भी 3-4 GB की RAM देता जबकि आज 8 और 12 GB Android में मिलते Android को आप iOS से compare नहीं कर सकते Apple को आप कोई भी Android की phone से compare नहीं कर सकते इसलिए वो तब महंगा भी होता है और जो लोगों को एक बार Apple की आदत लग जाती है यह मैंने notice क्या हो वो उस पर ही चिपका रहता है वो उसके आगे कभी बढ़ता नहीं है तो optimization एक बहुत ही बड़ा खेल है जो Apple करता है इरम खान बोलती है कि should I take Redmi K20 Pro और wait for Redmi Note 8 Pro और Realme XT Redmi K20 Pro देखिए उसका price ही उपर जा रहा है तो आप लेना है तो वह बहुत च्छा phone ले सकते है लेकिन Redmi Note 8 Pro और Realme XT के लिए वेट कर लो जादा दिन नहीं है थोड़े दिन है तो आपको पता चल जाएगा पर तनमोई बतब गयाल बोलते है कि love you dada love you to मेरे भाई और उन्होंने पूचा है कि Mi A3 has metal frame और polycarbonate frame like Redmi Note 7 series उसमें aluminium frame है जहां तक मुझे पता है metal frame तो है ही नहीं और ना polycarbonate उसमें आपको aluminium frame मिलता है पार्थ दार्ची बोलते कि OnePlus 7 Pro लो या Note 10 बजट no problem Note 10 Plus लो बहुत ही अच्छा आप होने आप बिलकुल भी निराशन होगी क्यों जो features आपको मिल रहे है वो बहुत नए है तो दोनों में से आपको Note 10 Plus अगर पैसा दे सकते हो तो आप ले सकते हो यहाँ पर बिंदास टेक्निकल बोलते है कि Realme XT and Redmi Note 10 Pro and Vivo Z1X price क्या होने वाली है Realme XT तो मुझे लगता है 20,000 के आसपास या उसके उपर जा सकता है Redmi Note 8 Pro 15-20 की बीच में हो सकता है और Vivo Z1X भी कुछ 15-20 की बीच में मिलेगा आप आएगा तो मैं आपको उसके बारे में और भी बता दूँगा श्याम गुपता बोलते है कि मुझे एक ओवरल फोन लेना है मेरा बजट भायर 15,000 में कौनसा फोन दो Mi A3 या Realme 5 Pro लो बहुत सारे आपको उसमें अच्छे features मिल जाते है सोमनाद गोश बोलते है कि Mi A3 support dual 4G वोल्टी और उसमें inbuilt dark mode अवेलेबल है अवेलेबल है inbuilt dark mode मिलता है पर वो इतना optimize नहीं यह उसको properly नहीं किया है उसने उसका settings menu भी dark नहीं हो जाता है और बहुत सारे चीज़े उन्होंने प्रोपर नहीं किया तो एक updates से अगर fix कर दें तो बेटर है लेकिन मिलता है और हाँ dual 4G वोल्टी ओविस लिसमें आपको मिल जाता है अंकुष पोपली बोलते है कि realme 5 pro लेलू या फिर Redmi Note 8 का वेट करो और realme buds का unboxing वीडियो कब बना रहे हो realme buds unboxing थोड़ा सा वक्त लग जाएगा पता नहीं मुझे अवी तक आया नहीं है लेकिन realme 5 pro की और realme Redmi Note 8 की बात करो तो Redmi Note 8 बेटर होगा जो आपको बहुत जल्दी मिलेगा शयबाज हुसेंद बोलते ही कि assalamualeikum walikum assalam कौन सा processor powerful है Snapdragon 665 AI या Helio P70 Snapdragon 665 आपको 11Nm पर भी मिलता है और यह powerful हलागि P70 में तो pub जी अब HD में खेल सकते है असफाल 9 भी बिल्कुल लैग नहीं होता है 665 में तो थोड़ा बहुत असफाल नहीं आता है अब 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 जी भी बैलेंस पर ही इस्टिक है पता नहीं क्यों जबकि 660 में खेल सकते है के साथ आएगा या water drop I think water drop के साथ में आएगा pop-up selfie आपको नहीं मिलेगी मैं एक फोटो देखा था बीच में जा पर उपर वाटर आप नोच देख रहे थी में इस सहरा और नॉट पर अर्जुन शिसुपाल वोलते है के आभी इसकीप कर दो मैं को ृइच्ट और नॉट अब नूट पर उससे बैटर होगे तो आप उसी में बेट करो यहाँ पर वितम-daas ओफिशिल बोलते हैं कि Realme 6, 6 Pro कब तक आ सकता है भाई अभी Realme 5 और 5 Pro आए अभी कल कुर Realme 6 और 6 Pro आएगा ता बोलें कि Realme 7, 7 Pro कभी आएगा हम हमें ना कितना भी खिला दो, कितना भी खिला दो, मीठा खाएगे खाने के बाद यहाँ पर नारायन बसर रखती बोलते हैं कि Realme 5 में 5000 बैटरी दिया है तो Realme 5 Pro में क्यों नहीं दिया है भाई उसमें features भी आपको ज्यादा दे रहा है और इतना महंगा भी phone नहीं है तो हमें आपसे पहले कहा था कि cost cutting गी चीज़े आपको समधना पड़ेगा जो company करती है कहीं ना कहीं उनको अपनी चीज़ को adjust करना पड़ता वहना सब कुछ दे देगा तो फिर वो कमाएगा क्या Paid Android Gaming बोलते हैं कि 5G mobile comes then mobile will be purchased और update in 4G only कुछ updates ऐसा नहीं मिलेगा जिससे आप 5G में चले चाओ तो फिर 5G ready वाले phone ही क्यों ला रहे मार्केट में काई को ला रहे इतना खर्जा क्यों कर रहे है आपके phone में existing phone में ही दे रहे थे फिर update उसके लिए 5G ready phone होना चाहिए प्रोसेसर की capabilities होनी चाहिए दूसरी चीज़ उसके नदर वो dedicated modern लगवाएंगे जब जाके आपको 5G मिलेगा उसके बाद आपके phone में जब आप sim card डालेगे जो 5G compatible होगा company देगी towers लगेंगे जब जाके connection होगा और फिर आपको 5G मिलेगा अगर ऐसे हो गया होता ना तो फिर तो सबके घर में करना मिलते हैं आप से एक लिए में विडियो के साथ तिल देने वे ग्रेट दे एंड ओल्वेश कीप स्पाली